बाईो वेनो जम्मू कस्मीर में जब मैं आता हूँ तब जम्मू कस्मीर के लोग मुझे कई बार कहते हैं कि सेना और सुरक्षा बल हमारी और देश की सुरक्षा करते हैं मगर आप कभी भी जम्मू कस्मीर से गुजराच चले जाएए माहराष्ट चले जाएए उत्तर प्रदेश चले जाएए बंगाल बिहार चले जाएंगे वो कहेंगे कि गुर्जर बकरवाल और पहाड़ी लोग देश की सुरक्षा कर रहे हैं देश को बचाने का काम का सन सैतालिस की लडाई हो पैसट की हो इकत्तर की हो या देसट गर्दी के सामने लडाई हो हर लडाई को यहां के पहाड़ी भाईयो बेनों ने गुर्जर बकरवाल भाईयो बेनों ने गोलियों को अपने सिने पर जहलने का काम किया है और इस देश को और हमारे जम्मु कस्मीर में अमन लाने का काम आप लोगों ने किया है पूरे देश में इस मामले में पहाडी क्षेत्र के लिए गुर्जर बकर्वार भाईयों के लिए पूरे देश में एक सन्मान का भाव है एक सन्मान का भिलिंग भी है भाईयों बैनों आज मैं हमारे प्रत्यासी मलीक जी के लिए आप लोगों के वॉट मांगने के लिए आया हूँ समर्धन मांगने के लिए आया हूँ आप मुझे बताओ भाई आजादी के 75 साल समाप्थ हो गए ये पूंच रजोरी डोड़ा इस और के पहाडी क्षेत्र का विकास जितना होना चाहिए हुआ है क्या अरे यार जोर से बोलो मैं दिल्ली से हुआ है क्या कौन जिम्मेदार है इसके लिए इन्सी कॉंग्रेस और पीडीपी इसके लिए जिम्मेदार है इन्होंने हमेशा से इस छेत्र का विकास न हो इसके लिए चिंता करी दिए पूरे जम्मु कस्मीर को और विशेश कर ये पहाड इक्षेत्र को पीर पंजाल की पहाड़ियों को विकास से महरूम रखने का काम किया है मुझे बताओ मोदी जी प्रदान मंत्री बने उसके पहले पांच किलो चावल मुप्त मिलता था क्या अरे भाई जोर से बोलो मिलता था क्या मोदी जी प्रदान मंत्री बने उसके पहले पांच लाग तक का इलाज मुप्त था क्या जोर से बोलो था क्या मैं आज भारुक अब्दुल्ला जी को पूछना चाहता हूँ कि किसने हमारे गुर्जर बकरवाल और पहाड़ी भाईयों को विकास से महरूम रखा और क्यूं रखा आपने जब हम पहाड़ी भाईयों को आरक्षन देने लगे यहां भेद खड़ा करने के लिए उन्होंने कहा कि गुर्जरों का आरक्षन चला जाएगा मैं आपको बताने आया हूँ यहां पर चौदरी तालीब हुसेन साब भी मुझे मिलने आये थे मेरे घर पर उस वक्त मैंने कहा था नौकरियों में और दाखिलों में गुर्जरों का आरक्षन एक पर्संट भी कम करे बगर हम पहाड़ी भाईयों को आरक्षन देंगे और आज मैं फकर से कह रहा हूँ कि नौकरियों में और तालीम में जो आरक्षन था वो गुर्जरों का जस्का तस रख कर हमने पहाड़ी भाईयों को आरक्षन देखा दिया पहाड़ी भी खूस है और गुर्जर भी खूस है पर यह लोग कह रहे हैं कि घुर्जर और पहाड़ी भकरवाल को जो अंदोलन मिला है आरक्षन मिला है रिजर्वेशन मिला है उसको हम हटा देंगे अरे अब्दुल्ला साब आप और उमर छोड़िये आपकी च्वत्ती पूस्त भी आ जाएगी हम ए आरक्षन को रिजर्वेशन को हताने देंगे मैं आज क्या कर जाता हूं थाना मंडी में भायो बैनो यह आपका अधिकार है इसको कोई नहीं चीन सकता कोई नहीं इतना ही नहीं अभी तो आपको नौक्री में आरक्षन मिला है आप मलीक जी को चिता दिजिए हम प्रमोशन में भी रिजर्वेशन देंगे प्रमोशन में भी रिजर्वेशन आप तो संत्रूष्टों कि हमारे बच्चों को नौक्री मिल जाएगी क्लास वन की अरे क्लास वन सी नौक्री से कुछ नहीं होता इतने सालों से अन्याय हुआ है जब तक पहाड़ी गुर्जर का बच्चा चीफ सेक्रेटरी डिजीपी नहीं बनता तब तक आपका अन्याय दूर नहीं है और यह प्रमोशन के अंदर रिजर्वेशन देंगे तो पहाड़ी बच्चे भी गुर्जर बच्चे भी बकरवालों के बच्चे भी चीफ सेक्रेटरी और डिजीपी बन पाएं यहां दूर दराज के ख्षेत्र में टैलेंट नहीं है ऐसा नहीं हमारे बच्चे भी इस्वर ने हमें भी इतनी ही अकल दी है जितनी बड़े-बड़े सहरों में हैं मगर यहां ट्रेनिंग का भाव मैं आज कहकर जाता हूं कमल के निसान पर महर दबा दिजिए पूंच रजोरी में आई-एस-आई-पी-एस की परिक्षा के लिए हम ट्रेनिंग सेंटर खोलने जा रहे हैं यह ट्रेनिंग सेंटर खोलेंगे इतना नहीं बच्चे को वहां रहने का खर्च होगा पहाड से आएगा कोई घुरजर बच्चा वहां जाएगा खर्च होगा उसको हर साल दस जार रूपिय का वजीफा देने का काम भी हमारी सरकार करें अगर इनकी अच्छी ट्रेनिंग हो गई इनको अच्छे से पढ़ाया लिखाया गया स्कील का ट्रेनिंग होआ इंटर्यू देने का ट्रेनिंग होआ तो बच्चा आसानी से IS IPS बन पाएगा और चम्मू कस्मीर छोड़ो कस्मीर से कन्या कुमारी और गुजराच से बंगाल तक हमारे बच्चे IS बन पाएगे इसकी व्यवस्ता जनाब नरेंद्र मोधी जी करने वाले हैं नरेंद्र मोधी जी बायो वेनो यह लोग कुछ दिया नहीं है और लेने की बात करते हैं यह कहते हैं कि हम रिजर्वेशन का पुनविचार करेंगे मैं फीर से कह कर जाता हूं हम रिजर्वेशन का पुनविचार नहीं करने देंगे बायो वेनो इस बार इस पहाड़ियों पर कमल का फूल खिलाईए यह चुनाव तीन परिवारों का यहां सेहन साहत है उसको खतम करने का चुनाव 75 साल से अब्दुल्ला परिवार गांधी नेरु परिवार और मुप्ति परिवार सासन करें मैं आपको पूछना चाहता हूं आपका अधिकार नहीं है क्या है या नहीं है अब तक जमूरियत को उन्होंने अपने बुटो की एडी के नीचे कुचल कर रखा जा मोदी जी ने आने के बाद ग्राम पंचायत के चुनाव कराए तैसिल पंचायत के चुनाव कराए जिला पंचायत के चुनाव कराए और जम्मू कस्मीर के 30,000 वा आज जमूरियत के रा और मंत्री बनकर निकलेंगे, मंत्री बनकर निकलेंगे, अब तक मुझे बताईए जरा किस ने ग्राम पंचायत, ब्लोग और डी डी सी के चुनाव रोककर रखे, आपदुल्ला परिवा ने रोककर रखे, नरेंद्र मोदी जी ने जमूरियत को गाम तक पहुचाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और फारुक साब ये पहार की रादियों में वोट मांगने तो आते हो मगर जम्मु कस्मीर आप से हिसाब मांग रहा है 30 साल तक दैसतगर्दी चली हमारे बच्चे हाथों में मसिन गन लेकर लड़ दे रहे सहीद हुए मारे गए पुलिस की ओर से मरे तो भी हमारे बच्चे बने और दैसतगर्दी में मरे तो भी हमारे बच्चे कौन जिम्मेदार है इसके तीस साल में तीन हजार दिन जम्मु कस्मिर बंद रहा विकास रुख गया एक पूरी नस पड़े लिखे बगर की हो गई कौन जिम्मेदार है फारुक साब आप और आपका परिवार जिम्मेदार है नब्बे के दसक में जब यहां दैससत गर्दी ह हुई तब आप तो इंग्लेंड में ठंडे में मौज मस्ती कर रहे थे और कस्मीर का युवा रोड पर मारा जाता था आज भी डरा रहे हैं कि पहाडों में फीर चे दैसत गर्दी आएगी टेररिजम आएगा मेरी बात सून कर रखो भाईयों बैनों नरेंद्र मोधी सरकार है हम टेरिरिजम को पहाड में से गाड कर रख देंगे इनको नहीं पनपने देंगे नहीं टेरिरिजम से किसी का भला नहीं हुआ है अरे फारुक साब आपने बच्चों के हाथ में बंदूके और मसिन गण पकडाई मोडी जी ने किताबे और कॉंप्योंटर पकडाने का काम किया है और मैं आज कह कर जाता हूं हम भी बंदूक पकडाएंगे हम भी मसिन गण पकडाएंगे मगर दैसतगर्दी की नहीं सुरक्साबल और सेना में स्पेस्यल भरती अभियान कराकर नौकरी दे कर पकराई यह तरीका होता है युवाओ को भविश्य को सिवाना और राहूल गांधी महबत की दुकान की बात करते हैं और महबत की दुकान से आतंक का फर्मान कहते हैं पाकिस्तान के साथ बारता करो मैं आपको बताता हूँ जब तक पाकिस्तान टेर्रिजम बन नहीं करेगा कोई बारता नहीं होगी वारता होगी तुम मेरे पहाड़ी बच्चों के साथ होगी पहाड़ी बच्चों के साथ होगी भाईयो बैनो आज मैं कहने आया हूँ ये विनासकारी एजंडा से बहार निकलना है और यहाँ पर डेवलप्मेंट लाना है मैं आपको कहने आया हूँ भाईयो बैनो एक कॉंग्रेस अब्दुल्ला परिवार और मुप्ति परिवार ने विकास के लिए कुछ नहीं किया विकास के लिए अगर किसी ने किया तो नरेंद्र मोधी जी ने किया हमारा ये नेशनल आईवे 144 से पूंच तक पहुंचाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया सहाद्रा सरीप से लेकर बड़ी वैग तक रोर बनाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया मंगोटा से दरहाल तक हाई स्कूल राजदानी से बिसामोडा तक और गली से सहरद्रा सरीप तक पक्की सड़क करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है और दो कैबिनेट पहले ही मोधी जी ने ताई किया है कि देश बर के पहाड़ी इक्षेत्र में पचास की भी जहां आबादी है वो सारे गाव मजरे टोले को वो आबादी को पक्की सड़क से जोडने का काम नरेंद्र मोधी सरकार करेगी इसको सबसे बड़ा फाइदा हमारे पहाड पर होने वाला है भाईयो बेनो सोनी सानुकोट नाकी तांडवल एस सारे गावों को पक्की सड़क में जोड़ा है और सहादरा सरिप में बहुत जल्द ही उडन खटोला रोपवे लगने वाला है जिससे यहां आने वाले परियटकों की संख्या बढ़ जाएगी और बुझूर्ग लोग भी चद्दर चड़ाने के लिए सहादरा सरिप पर जापाएंगे भायो बैनों ठाना मंडी में नया फुटपाज बनाया मुगल रोड में रेश्टाउस बनाया ठाना मंडी में जिल्ला अस्पताल का निर्मान हुआ और पहाडी समाज को रिजर्वेशन देने का काम भी नरेंद्र मोधी जीने किया है भायो बेनों मैं आज आपको कह कर जाता हूँ हमारा संकल पत्र गोशना पत्र है कि पहाड पर सबसे वरिष्ट महिला जो गर में है वो हर महिला को सालाना 18,000 रुपया देने का काम नरेंद्र मोधी जी जी जाए उजवला के लाबार्थियों को दो सिलिंडर मुप्त दिये जाएंगे इसके साथ साथ गैस सिलिंडर का दाम पांसो रुपया कर दिया जाएगा ये हमने जाए किसानों को 6,000 रुपया मिलता है अब से 10,000 मिलेंगे और कुशी के खेती के बिजली दरों में 50 प्रतिसत की हम राहत करेंगे और पहाड पर 500 पॉइंट तक बिजली का बिल हम माप कर देंगे जम्मू में एक आंतराष्टी हवाई अद्दा बनाएंगे जम्मू में मेट्रो ट्रेन चलाएंगे तवी रिवर फ्रंट बनाएंगे रंजीत सागरबांग के लिए अलग जिल बनाएंगे और मैं पूंच रजोरी वालों को कह कर जाता हूँ अपने पांच तलाबों के आसपास पहल गाउं जैसे दो बड़े सहर बनाएंगे जिसमें दुनिया भर के यात्री आएंगे भाई पहाड़ी यहां भी है वहां भी है बरब यहां भी है वहां भी है हर्याली यहां भी है वहां भी है 75 साल तक यहां नहीं बना क्यों नहीं बना क्योंकि वो चाहते नहीं मैं आपको बता कर जाता हूँ भारत सरकार दो सहरों का विकास करेगी जो पहलगाओं की तरह एक विश्व भर में पूरी दुनिया में परियतन का सेंटर बनेंगे जिससे हमारे परियतक बढ़ेंगे और भाईयो बेनो मोदी जी के राज में 2014 के पहले परियतकों की संख्या 30 लाग तक सिमिठी अब 2 करोड से ज्यादा परियतक जम्मू कस्मीर में आ रहे हैं ये नरेंद्र मोदी जी के साशन का कमाल है हम 5 लाग सरकारी रोजगार प्रेदा करेंगे प्रगती सिक्सा योधना के तहट कॉलेज करने वाले विद्यार्थी को 3000 साला ना देंगे किस्त वाड में आयू सर्बलपात दोडा में परियतन उद्योग जम्मू में IT हब और उद्धमपुर में फार्मासिटिकल हब बनाकर जम्मू संभाग के लिए पूंच रजोरी सहीच एक क्षेत्रिय विकास बौर्ड बनाकर समग्रक्षेत्र के विकास काम काम करेंगे पहाड पर घर बनाने के लिए पांच मरला भुमी मुख्त में देंगे और पहाडीों को जो रिजर्वेशन दिया है गुर्जरों को जो रिजर्वेशन दिया है उसमें प्रमोशन में रिजर्वेशन देने का काम भी ये भारतीय जनता पार्टी की सर्वाइब